पीम मोदी की हलोचना करने पर एरलाइन्स कंपनी गो एर ने अपने एक पाइलेट को नोकरी से निकाल दिया है कंपनी ने कहा है कि ऐसा व्यभार उसकी नीतियों के खिलाफ है कंपनी ने पाइलेट की सेवाओ को तुरंत प्रभाव से खत्म कर दिया और सभी करमचारियों को जिरो टोलरेंस नीती का पालन करने को कहा है साथ जन्वरी को किये गए ट्वीट में पाइलेट विकी मलिक ने अपने हैंडल एड़ दरेट मिके मलिक से लिखा था पीम बेवकूफ हैं जवाब में आप भी मुझे बेवकूफ कह सकते हैं ठीक है कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि मैं पीम नहीं हूँ लेखिन पीम बेवकूफ हैं विवाद बढ़ने पर विकी मलिक ने बाद में स्ट्वीट को डिलीट कर लिया था और माफी मांगते हुए कहा था कि ये उनकी निजी राय है लेकिन उनकी माफी काम नहीं आई और गो एर ने उनने बाहर का रास्ता दिखा दिया गो एरलाइन्स के इस कदम की सोशल मीडिया पर काफी आलोचना भी हो रही है लोग सवाल उठा रहे हैं कि पीएम की निंदा करने पर किसी को इस तरह नोकरी से कैसे निकाला जा सकता है लोग गो एर को समविधान द्वारा दिये गए अभी वेक्ति की आजादी के अधिकार की दुहाई भी दे रहे हैं कई लोग गो एर के अलोचना करते हुए बहिष्कार की बाद भी कर रहे हैं कई लोग लिख रहे हैं कि वो गो एर से सफर नहीं करेंगे वहीं कुछ लोगों ने चुटकी लेते हुए पूछा कि पाइलेट ने सिर्फ लिखा था कि पी-म बेवकूफ हैं उन्होंने किसी का नाम नहीं लिखा तो भला गोएर को ये कैसे मालूब हुआ कि कौन से प्रधान मंत्री बेवकूफ है ये खबर PTI द्वारा किये गए ट्वीट और अन्य मीडिया रिपोर्ट्स पर आधारित है ब्यूरो रिपोर्ट देशुद्र